जब भी हम घर पर चावल बनाते हैं तो हमारे चावल ज़रूर बचते हैं। तो उसके लिए मैं आज लेकर आई हूँ बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी सा एक डोसा की रेसिपी। यकीन मानिएगा फ्रेंड, आप एक बार इसे देख लोगे तो मेरी गारंटी है आप इसे बार बार इसी तरह बनाकर खाओगे। और ये झटपट से बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार होता है। तो मैं आज इसे बचे हुए चावल से बनाने वाली हूँ, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और साथ ही मैं आपके साथ एक टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी जिससे बहुत ही परफेक्ट हमारे डोसा बनकर तैयार होंगे। तो चलते हैं इसे बनाने के लिए। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने देखिए एक कटोरी चावल लिए हैं। तो आप कोई भी बर्तन से नाप कर ले लें, यानी कप या कोई भी कटोरी से नाप कर लें। तो यहाँ देखिए चावल आपके पास जो भी हो आप वो ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ देखिए चावल बॉईल किए थे, तो ये चावल बच गए थे, तो इसी से हम डोसा बनाने वाले हैं। अब यहाँ हम देखिए आधा कटोरी सूजी लेंगे, यानी एक कटोरी भरकर हम चावल लेंगे तो आधा कटोरी सूजी लेंगे और एक कटोरी भरकर हम दही लेंगे। तो यहाँ पर हमें देखिए और बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं लेनी हैं। तो अब हम चलते हैं। तो हम यहाँ देखिए सबसे पहले मिक्सी का जार लेंगे और मिक्सी के जार में हम सूजी को डाल देंगे। तो सूजी को हमें बहुत ही अच्छे से पीस कर लेना है, यानी इसे एकदम बारीक कर लेना है। तो ये बहुत ही आसानी से पिसकर तैयार हो जाती है, यानी इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसे आप देखिए अच्छे से पीस कर तैयार कर लें। तो मैं आपको दिखा दूं, देखिए इस तरह हमें अच्छे से इसे पीसना है। तो ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुकी है। तो इस तरह हमें एकदम इसे बारीक पीसना है। अब यहाँ पर हम चावल को डालेंगे। तो सूजी के साथ ही हमें चावल को डालना है। तो इसमें अभी हम देखिए ना दही डालेंगे और ना ही पानी डालेंगे, और सूजी को और चावल को हमें अच्छे से पीस लेना है। तो इस तरह देखिए हमें अच्छे से इसे पीसना है। तो यहाँ मिक्सी को हम देखिए रोक रोक कर पीसेंगे, यानी एक साथ हम मिक्सी को नहीं चलाएंगे। और इस तरह इकट्ठा सा हो जाएगा। उसके बाद हम दही को डाल देंगे। तो एक कटोरी दही डाली है तो हम एक कटोरी इसमें भरकर पानी डालेंगे। तो देखिए आपको आवश्यकता पड़े तो आप पानी और डाल सकते हैं। तो यहाँ हम पहले इतना ही पानी डालेंगे और इसे हमें अच्छे से पीस कर तैयार करना है, यानी एकदम अच्छे से इसका पेस्ट बना लेना है, यानी बहुत ही अच्छे से इसे पीस कर तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसमें और पानी नहीं डाला है, यानी इतने ही पानी में अच्छे से पीसकर तैयार हो चुकी है। और बैटर कुछ इस तरह होना चाहिए, यानी बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए। तो सभी बैटर को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो मैं आपको दिखा दूं, देखिए बैटर को देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखिए बहुत ही अच्छे से ये पिसकर तैयार हुआ है। इसे हमें इसी तरह अच्छे से तैयार कर लेना है। अब इसे हमें देखिए चार से पाँच मिनट अच्छे से ढककर रख देना है, यानी हम इसे अभी और अच्छे से फूलने देंगे। तो मुझे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, तो हमारे बैटर ने अच्छे से रेस्ट कर लिया है। तो इसमें आधा चम्मच हम सोडा डालेंगे, यानी जो खाने वाला सोडा होता है वो डालेंगे। तो आपके पास सोडा नहीं हो तो आप इसकी जगह इनो पाउडर भी ले सकते हैं। तो हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है।
तो सोडे डालने से देखिए बहुत ही अच्छे से परफेक्ट से हमारे डोसा बनकर तैयार होंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह हमारा डोसा का जो बैटर है बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाता है। यानी इसे बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और हमारे जो डोसा हैं बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार होंगे। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो हमें देखिए पैन को अच्छे से गर्म कर लेना है और गर्म करने के बाद हम इस पर देखिए पानी डालेंगे। तो पानी के थोड़े से छींटे डालने हैं। उसके बाद हमें साफ़ कपड़ा लेना है और इसे अच्छे से पोंछ लेना है। तो मैंने अब बहुत ही अच्छे से सभी को पोंछ लिया है और पैन भी बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। उसके बाद यहाँ देखिए एक टिश्यू पेपर लेंगे और टिश्यू पेपर से भी अच्छे से पोंछ लेंगे। अब यहाँ देखिए हम टिश्यू पेपर के थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और सभी पैन के हमें ऑयल लगाना है। और ऑयल लगाने के बाद यहाँ मैंने देखिए दो चम्मच भर के इसमें बैटर डाल दिया है और चम्मच से ही हमें इसे अच्छे से फैला लेना है। तो यहाँ पर देखिए हम सभी बैटर को पूरे पैन पर फैला लेंगे। यानी ये जो हमारा पैन है थोड़ा बड़ा है, आप इसके लिए छोटा तवा भी ले सकते हैं। और ध्यान रहे कि नॉन स्टिकी तवा लेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये बनकर तैयार होंगे। तो इसे हमें देखिए अच्छे से सेक कर तैयार कर लेना है। तो इसे हम डेढ़ से दो मिनट अच्छे से सिकने देंगे। तो डेढ़ से दो मिनट में ही बहुत ही अच्छे से सिक कर तैयार हो जाते हैं। तो मैं आपको पास से भी दिखा दूँ, देखिए बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। और इसके ऊपर हम देखिए अच्छे से घी या तेल जो भी आप लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए इसके ऑयल लगाया है। ऑयल लगाने के बाद यहाँ हम देखिए इसे अच्छे से सिकने देंगे और इसे देखिए अच्छे से हटा लेंगे। तो बहुत ही अच्छे से हमारा जो डोसा है बनकर तैयार हो गया है। और देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आया है, यानी एकदम क्रिस्पी सिककर तैयार हुआ है। तो इसी तरह हम देखिए अच्छे से इसे सेक कर तैयार कर लेंगे। तो सभी डोसे को हमें अच्छे से तैयार करना है। तो इसे हम देखिए एक प्लेट में रख देंगे। तो मैं आपको दिखा दूँ, देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। तो इसी तरह हम देखिए एक और बना लेंगे। तो उसमें भी हमें पहले देखिए अच्छे से पानी लगाना है पैन पर और पानी को अच्छे से पोंछ लेना है। उसके बाद हमें बैटर डालना है और इसे हमें अच्छे से फैला लेना है। तो ये देखिए हमारे सारे डोसे बनकर तैयार हो गए हैं और बनाना बेहद ही आसान है। तो मैं आपको याद दिला दूं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।